Hello friends, welcome to civil ki goli YouTube channel. तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे ईस्टर्न Railway की तरफ से यहाँ पर जीडीसीई कोटा के तहत यहाँ पर वैकेंसियाँ निकल कर आई है, जिसमें यहाँ पर जूनियर इंजीनियर की वैकेंसी मिलेगी, प्लस टेक्नीशियन सहित असिस्टेंट लोको पायलट की वैकेंसी यहाँ पर रहेगी, जो कि यहाँ पर civil engineer, electric engineer and mechanical engineers के लिए यहाँ पर ये वैकेंसियाँ रहने वाली है। तो इन्हीं के बारे में हम डिटेल में आगे बात करेंगे। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख लें कि ये जो वैकेंसी रहेगी ये यहाँ पर एलिजिबल एंड रेगुलर एम्प्लॉय, जो कि यहाँ पर एम्प्लॉय होने चाहिए ईस्टर्न Railway के, यहाँ की जो मेट्रो रेल है उसके। एंड यहाँ पर जो चित्तरंजन लोकोमोटिव वर्क्स CLW है, तो यहाँ के जो एम्प्लॉय है वो चाहे किसी भी पोस्ट पर हो, एक दो पोस्टों को छोड़कर वो यहाँ पर जो है इसके लिए एलिजिबल रहेंगे, अप्लाई कर सकते हैं अपनी सेम पोस्ट के अलावा किसी भी अलग दूसरी पोस्ट पर। तो इसमें जो आप देखें तो यहाँ पर ऑल कैंडिडेट्स यानी कि ऑल एम्प्लॉय यहाँ पर अलाउ है, केवल RPF and RPSF वाले जो है इसमें अप्लाई नहीं कर पाएंगे, बाकी हर कोई इसमें अप्लाई कर सकता है जो भी एम्प्लॉय है। लास्ट डेट यहाँ पर 30 अगस्त 2023 यहाँ पर रहेगी, जो कि यहाँ पर 30 जुलाई से शुरू हो चुकी है। तो आप इसमें एलिजिबल है तो जाके अप्लाई कर सकते हैं। पोस्टें आपको यहाँ पर इनके अलग अलग डिपार्टमेंट्स में काफ़ी देखने को मिल जाएगी, जैसे कि यहाँ पर ग्रुप वन की यहाँ पर ईस्टर्न Railway में पोस्ट है, इसमें यहाँ पर टेक्नीशियन की पोस्टें आपको देखने को मिलेगी। इसके अलावा जो है यहाँ पर मेट्रो रेल में यहाँ पर वैकेंसी आप देख सकते हैं, वही टेक्नीशियन की वैकेंसी मेट्रो रेल में ग्रुप वन में। साथ ही यहाँ पर जो इनका जो एग्ज़ाम वगैरह रहेगा उनकी डिटेल आप यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर सिंगल स्टेज CBT यानी कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होगा। इसके अलावा एप्टीट्यूड टेस्ट यहाँ पर होगा एंड इसके अलावा जो मेडिकल टेस्ट वगैरह, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जैसी यहाँ पर जो बेसिक्स यहाँ पर प्रोसेस रहती है वो भी यहाँ पर होगी। तो उसके आधार पर ही यहाँ पर जो है मेरिट लिस्ट बना के सिलेक्शन किया जाएगा। तो वो डिटेल आप इसमें देख सकते हैं। जिस भी पोस्ट के लिए जो भी यहाँ पर एग्जाम पैटर्न इन्होंने दे रखा है वहाँ थोड़ा थोड़ा यहाँ पर बदलाव है, तो वो चीज़ें आप इसमें देख लें जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करने वाले हैं। तो यहाँ पर ग्रुप सेकंड की यहाँ पर पोस्ट है ईस्टर्न Railway में, तो उसकी डिटेल आप यहाँ पर देख सकते हैं, जिसमें यहाँ पर जेई की वैकेंसियाँ आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी, जिसमें आप देख सकते हैं जूनियर इंजीनियर की वैकेंसी यहाँ पर जो दी गई है परमानेंट वे में है। जेई वर्क्स, जेई ब्रिज जो कि यहाँ पर सिविल इंजीनियर्स के लिए यहाँ पर रहने वाली है, जिसमें टोटल हम पोस्टों की यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर आप देख पाएंगे 18 वैकेंसी यहाँ पर जो है परमानेंट वे एंड वर्क्स में यहाँ पर जो जेई की पोस्ट है वो भी यहाँ पर 18 रहेगी, प्लस यहाँ पर जेई जो ब्रिज से है वो भी यहाँ पर 6 वैकेंसी रहेगी। तो यहाँ पर काफ़ी सारी वैकेंसी आपको यहाँ पर सिविल इंजीनियर्स के लिए यहाँ पर देखने को मिलेगी। इसी तरह से यहाँ पर इलेक्ट्रिक, मैकेनिकल्स आदि के लिए भी यहाँ पर वैकेंसियाँ देखने को मिलेगी। साथ ही इनका जो एग्जाम पैटर्न रहेगा वो आप देख सकते हैं सिविल इंजीनियर्स के लिए।
सिंगल स्टेज सीबीटी यहाँ पर होगा। उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन एंड जो मेडिकल एग्जामिनेशन जो रहता है उसमें बेसिक से मेडिकल स्टैंडर्ड जो इन्होंने यहाँ पर दे रखे हैं आप देख सकते हैं, ये इस हिसाब से आपको क्वालिफाई करना ज़रूरी है, तो आप जो है इसमें यहाँ पर सेलेक्ट किए जाएंगे। तो यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन की यहाँ पर हम बात कर लेते हैं। तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन जेई के लिए आप यहाँ पर देखें तो यहाँ पर आप देख पाएंगे थ्री इयर्स डिप्लोमा आपके पास सिविल इंजीनियरिंग से यहाँ पर होना चाहिए, तो आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। इसके अलावा यहाँ पर जो पोस्ट है आप यहाँ पर और देख पाएंगे, जो कि यहाँ पर JE works and JE bridge वालों की पोस्ट भी यहाँ पर भी सिविल इंजीनियरिंग से आपके पास डिप्लोमा यहाँ पर होना चाहिए, या फिर इनके बताए अनुसार आपके पास ये कॉम्बिनेशन यहाँ पर है तो भी आप जो है इसके लिए एलिजिबल रहेंगे। बाकी यहाँ पर मेन जो है डिप्लोमा सिविल इंजीनियरिंग से आपके पास यहाँ पर होना चाहिए। साथ ही इसी तरह से यहाँ पर इलेक्ट्रिक इंजीनियर्स के लिए भी आप यहाँ पर देख सकते हैं, इनका भी यहाँ पर जो है मैकेनिकल इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग से आपके पास जो है यहाँ पर डिप्लोमा होना चाहिए, तो आप जो है इसमें एलिजिबल रहेंगे। यहाँ पर ये जो पोस्टें दे रखी है यहाँ पर इलेक्ट्रिक एंड मैकेनिकल वाले दोनों ही यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। बाकी सिविल इंजीनियर्स की पोस्टें यहाँ पर अलग से दी हुई थी। तो इस तरह से बाकी डिटेल आप ऊपर इसमें देख सकते हैं। तो यहाँ पर हम बात करेंगे तो फीस आपको यहाँ पर किसी तरह की कोई भी फीस आपको यहाँ पर नहीं देनी है। बाकी बेसिक सी टर्म्स कंडीशन जो है यहाँ पर लागू रहती है उसके हिसाब से ही यहाँ पर जो है ज्वाइनिंग रहेगी। जैसे कि यहाँ पर आप अप्लाई करेंगे तो आपको आपकी जो सेम पोस्ट है उस पर आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे। इसके साथ ही यहाँ पर जैसा कि हमने ऊपर भी बात की थी कि यहाँ पर ये जो रहेंगे employee Eastern Railway, C L W, C R J and metro rail के, वही यहाँ पर जो है अप्लाई कर सकते हैं। वो चीज़ आपको यहाँ पर पता होनी चाहिए, तो यहाँ पर वही लोग यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। अप्लाई आपको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर ऑनलाइन जाकर ही करना होगा। उसके लिए सारे डॉक्यूमेंट्स वगैरह आपको यहाँ पर तैयार रखने हैं, जो भी आपकी एम्प्लॉयमेंट के डॉक्यूमेंट्स हो गए या फिर जो भी बेसिक से यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स आदि मांगे जाते हैं। बाकी यहाँ पर मेडिकल फिटनेस वगैरह आदि भी यहाँ पर होंगे, तो उस हिसाब से भी आप यहाँ पर चेक कर लें। पूरी तरह से यहाँ पर फिट रहने पर ही आप जो है उन पोस्टों के लिए अप्लाई यहाँ पर कर पाएंगे। रिक्रूटमेंट प्रोसेस की यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर सीबीटी यहाँ पर जो है कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट यहाँ पर होगा एंड इसके अलावा यहाँ पर जो है कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट यहाँ पर रहेगा, जो कि यहाँ पर असिस्टेंट लोको पायलट के लिए यहाँ पर रहेगा। इसके बाद यहाँ पर जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, मेडिकल एग्जामिनेशन जैसी चीज़ें यहाँ पर रहती है बेसिक सी, वो यहाँ पर assistant loco pilot, JE, train manager सभी के लिए यहाँ पर रहेगी। तो यहाँ पर कुछ यहाँ पर डिफरेंस है, तो वो चीज़ें आप यहाँ पर देख लें JE and assistant loco pilot के लिए। इसके अलावा यहाँ पर जो है एग्ज़ाम होगा वो यहाँ पर Rrb के थ्रू यहाँ पर होगा, तो Rrb का ही यहाँ पर जो एग्ज़ाम स्टैंडर्ड रहता है वो यहाँ पर Rrb का यहाँ पर रहने वाला है। तो जो लोग यहाँ पर Rrb का एग्ज़ाम दे चुके हैं या देख चुके हैं तो उनको यहाँ पर पता होगा किस तरह का यहाँ पर जो है एग्ज़ाम पैटर्न, टर्म्स कंडीशन आदि रहती है उसके बारे में।
तो आप यहाँ पर जब भी अप्लाई करिए तो आपका मोबाइल नंबर, मेल आईडी आदि चीज़ों का यहाँ पर ध्यान रखिए, ताकि आपको एग्जाम से संबंधित जो भी यहाँ पर डिटेल्स वगैरह होती है, कॉल लेटर वगैरह, एडमिट कार्ड डाउनलोड करना वगैरह आदि चीज़ों में आपको किसी तरह की कोई भी यहाँ पर दिक्कत ना आए। तो उन सब के लिए अच्छे से आप यहाँ पर जाके फॉर्म भरें इनकी ऑनलाइन वेबसाइट पर। यहाँ पर आप एग्जाम के पैटर्न यहाँ पर देख सकते हैं, जो अलग अलग पोस्टों के लिए यहाँ पर जो इन्होंने दे रखे हैं वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। जैसे ये पार्ट ए का था, इसके अलावा पार्ट बी का यहाँ पर जो एग्ज़ाम पैटर्न है उसकी डिटेल यहाँ पर दे रखी है। इसके अलावा यहाँ पर जो है बात करें हम जूनियर इंजीनियर्स के लिए यहाँ पर जो पैटर्न रहेगा उसके लिए, तो यहाँ पर जूनियर इंजीनियर के लिए जो एग्ज़ाम पैटर्न रहेगा सीबीटी, उसमें यहाँ पर टोटल ड्यूरेशन वो रहेगी 120 मिनट की रहेगी। पीडब्ल्यूबी वालों को यहाँ पर कुछ डिस्काउंट यहाँ पर मिलेगा, जिसमें यहाँ पर टोटल जो क्वेश्चन रहेंगे वो यहाँ पर 150 यहाँ पर क्वेश्चन रहेंगे। साथ ही यहाँ पर जो है सिलेबस आप देख सकते हैं, यहाँ पर जूनियर इंजीनियर के लिए जो यहाँ पर रहने वाला है ऑब्जेक्टिव टाइप के यहाँ पर जो है क्वेश्चन रहेंगे अलग अलग, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर general awareness, physics, chemistry, basic of computer application, basic of environment and pollution control, technician ability for the post, syllabus for general awareness आदि चीज़ें जो यहाँ पर रहेगी बेसिक सी वो आपको यहाँ पर पूछी जाएंगी। जिसमें यहाँ पर आप देख सकते हैं फिजिक्स एंड केमिस्ट्री होगी वो यहाँ पर टेंथ क्लास के सिलेबस के आधार पर होगी, यानी कि टेंथ लेवल की जो है यहाँ पर फिजिक्स केमिस्ट्री आएगी। इसके अलावा बेसिक ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन, यहाँ पर जो नॉर्मल सी चीज़ें होती है कंप्यूटर में, नेटवर्किंग जैसे कि एम एस ऑफिस वगैरह की बेसिक सी डाटा एंट्री टाइप की, तो वो चीज़ें यहाँ पर रहेगी, उस हिसाब से यहाँ पर वो क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं नंबर वाइज यहाँ पर जो डिवाइडेशन इन्होंने दे रखा है, जनरल अवेयरनेस के यहाँ पर पंद्रह क्वेश्चन रहेंगे, फिजिक्स केमिस्ट्री के पंद्रह रहेंगे, बेसिक ऑफ कंप्यूटर्स के यहाँ पर दस, basic of environment and pollution control के दस, इसके अलावा टेक्निकल एबिलिटीज़ के यहाँ पर सौ रहेंगे, यानी कि आपकी जो सब्जेक्ट है civil engineering and electric engineering, जिससे भी आप यहाँ पर अप्लाई करेंगे, जो भी आपकी सब्जेक्ट है उससे यहाँ पर जो है सौ नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो इस तरह से टोटल यहाँ पर वन फिफ्टी नंबर का यहाँ पर जो है पेपर होगा। तो इसी तरह से यहाँ पर बाकी के जो पोस्ट हैं उनका सिलेबस वगैरह एंड एग्जाम पैटर्न आप यहाँ पर देख सकते हैं, और वही यहाँ पर नॉर्मल सी जो बेसिक सी यहाँ पर डिटेल होती है उसकी जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। साथ ही यहाँ पर ऑनलाइन आप अप्लाई करेंगे तो अप्लाई करने की पूरी प्रोसेस भी आप एक बार यहाँ पर देख सकते हैं अप्लाई करने से पहले, जिसमें आपको सारे डॉक्यूमेंट्स वगैरह किस तरह आपको कैसे अप्लाई करने हैं, सारी स्टेप बाय स्टेप यहाँ पर जो है आपको पूरी डिटेल मिल जाएगी, कैसे आपको जाकर जो है इसके लिए रजिस्ट्रेशन करना होगा, अप्लाई करना होगा, सारी इनकी जो वेबसाइट है ऑफिशियल वेबसाइट, वहाँ पर आपको डिटेल मिल जाएगी, जिसमें आप इनकी स्टेप्स को फॉलो करते हुए आप जो है अपना रजिस्ट्रेशन करके और अप्लाई इसके लिए कर सकते हैं। बिल्कुल यहाँ पर इजी प्रोसेस है, फिर भी कोई दिक्कत आती है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर इनकी ऑफिशियल वेबसाइट विजिट करके वहाँ से भी आप जो है डायरेक्ट कॉन्टैक्ट करके आपकी जानकारी के लिए जो भी आपको चाहिए वो आप वहाँ से देख सकते हैं। साथ ही जो भी यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स वगैरह आपको अपलोड करने हैं उसकी डिटेल आप यहाँ पर देख लें, और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पर चाहिए होंगे, लगाने होंगे, सब चीज़ें आप एक बार यहाँ पर चेक करके सभी को अच्छे से रेडी कर लें और उसके बाद ही यहाँ पर जो है अप्लाई करें।
यहाँ पर जो अलग अलग जो फॉर्मेट यहाँ पर जो आप फॉर्म आप सबमिट करोगे उनके फॉर्मेट भी यहाँ पर इन्होंने जो है अटैच कर रखे हैं। तो इनमें से भी आपके काम की कोई अगर हो तो वो चीज़ आप यहाँ से देख के सीधा जो है आप डाउनलोड करके उसका भी आप यहाँ से यूज कर सकते हैं। तो ठीक है फ्रेंड्स, इसी तरह से न्यू जॉब अपडेट एंड वैकेंसियों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को एंड बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।